अस्सलाम वालेकुम, this is Shahzeb and you are watching Zaibi Tech. तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं करूंगा comparison Infinix Note ten Pro versus Realme eight. अब ये दोनों जो स्मार्टफोन्स हैं काफ़ी अच्छे देखने को मिल जाते हैं, लेकिन स्पेसिफिकेशंस कुछ मिलती हैं इसके अंदर और जो इनके दरमियान प्राइस डिफरेंस है वो थोड़ा हमें ज़्यादा देखने को मिल जाता है। तो अगर आपका बजट है थर्टी टू फोर्टी थाउजेंड की रेंज में तो आपको उन दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन बाय करना चाहिए, आज की वीडियो में मैं यही बताऊंगा और आपको भी पता चल जाएगा कि कौन सा स्मार्टफोन बेस्ट है, तो आप वो बाय कर सकते हैं। तो मेक श्योर वीडियो के अंत तक जरूर देख लीजिएगा। आपके कोई भी क्वेश्चन हो वीडियो के बाद तो आप नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नहीं मुझे पहली दफ़ा देख रहे हैं तो चैनल को Subscribe कर देना, बेल आइकन को दबा देना ताकि जब भी कोई इस तरह की न्यू वीडियो आए आपको पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो करते हैं आज का कंपैरिजन स्टार्ट। सबसे पहले यहाँ पे बात कर लीजिए इनके डिज़ाइन की, तो डिज़ाइन वाइज दोनों ही अपनी अपनी जगह पे काफ़ी बेटर देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे Infinix Note ten Pro की बात कर लीजिए तो इसकी बैक साइड पे डुअल टोन डिज़ाइन देखने को मिल जाएगा। नीचे हाफ साइड पे हमें लाइनिंग टाइप डिज़ाइन देखने को मिलता है, ऊपर हमें ग्लॉसी लुक देखने को मिलती है। इसके अलावा नीचे लेफ्ट साइड पर Infinix की ब्रांडिंग, कैमरा मॉड्यूल की बात कर लिया है तो वही उसके अंदर वर्टिकली तीन कैमराज, साथ हमें एक quad L E D flash light, उसके नीचे फोर्थ सेंसर और एक हमें डमी टाइप सेंसर देखने को मिलता है। तो बैक साइड इसकी ऐसी है। फ्रंट की बात करें तो फ्रंट साइड पे पंच होल मिलता है सेंटर के ऊपर और उसका जो साइज़ है वो इतना छोटा नहीं देखने को मिलता, बस नॉर्मल देखने को मिल जाता है। जबकि बात कर लीजिए यहाँ पे Realme eight की, तो इसका डिज़ाइन काफ़ी बेटर मिलता है। बैक साइड पे इसके अंदर भी डुअल टोन टाइप डिज़ाइन ही है। एक लेफ्ट साइड पे हमें थोड़ा ग्लॉसी लुक देखने को मिल जाएगी और राइट साइड पे हमें DareToLeap बड़ा सा देखने को मिल जाएगा वर्टिकली लिखा हुआ, जिसके अंदर हमें रेनबो शेड्स देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा इसके कैमरा मॉड्यूल की बात कर ली है तो इसके अंदर हमें बड़े बड़े से चार सेंसर स्क्वायर शेप में देखने को मिल जाएंगे और उनके नीचे हमें इसकी एल ई डी फ्लैश लाइट। तो इसका बैक साइड डिज़ाइन मेरे ख्याल से काफ़ी बेटर मिलता है as compare to Infinix Note ten Pro. जबकि फ्रंट की बात कर लीजिए तो फ्रंट साइड पे इसके अंदर हमें पंच होल मिलता है लेफ्ट साइड पे और इसका जो साइज़ है वो भी छोटा है काफ़ी, जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। तो ओवरऑल यहाँ पे देखा जाए तो मेरे ख्याल से Realme eight का जो डिज़ाइन है वो काफ़ी बेटर मिलता है। इनके अलावा यहाँ पे इनके डिस्प्ले साइजेस की बात कर लिया है, डिस्प्ले क्वालिटी की बात कर लिया है तो यहाँ पे जो Infinix Note ten Pro है इसके अंदर हमें six point nine five inch का डिस्प्ले मिलता है, एक I P S L C D, full H D plus के रेजोल्यूशन है, यानी कि ten eighty P into twenty four hundred pixels. इसके साथ साथ इसके अंदर जो स्क्रीन टू बॉडी रेशियो है वो हमें नाइन्टी वन परसेंट का मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। बेजल्स आपको काफ़ी हद तक कम ही देखने को मिलेंगे। इसके अलावा यहाँ पे जो इनका हाईलाइटिंग फीचर है उसकी बात करें तो इसके अंदर हमें नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है, वन एटी हर्ट्ज़ का टच सैम्पलिंग रेट भी। तो इसका जो डिस्प्ले है वो काफ़ी स्मूथ फील होगा आपको, आप इजीली यूज़ कर सकेंगे, आपको जो एक्सपीरियंस है वो काफ़ी अच्छा होने वाला है। जबकि बात कर लीजिए यहाँ पे Realme eight की, तो इसके अंदर हमें जो डिस्प्ले है सिक्स पॉइंट फोर इंच का मिलता है, एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। यहाँ पे रेजोल्यूशन की बात कर लिया तो फुल एच डी प्लस के रेजोल्यूशन इसके अंदर भी ten eighty P into twenty four hundred pixels. इसके साथ साथ यहाँ पे इसके अंदर जो रिफ्रेश रेट है वो सिक्सटी हर्ट्ज़ ही मिलता है, यहाँ पे नाइन्टी हर्ट्ज़ नहीं दिया गया, जबकि वन एटी हर्ट्ज़ इसका जो टच सैम्पलिंग रेट है वो भी इसके अंदर वो सेम ही है। इसके अलावा इसके अंदर जो स्क्रीन टू बॉडी रेशियो है नाइन्टी पॉइंट एट परसेंट का मिलता है, तो इसके अंदर भी बेजल्स आपको काफ़ी कम देखने को मिलेंगे। इसके अलावा यहाँ पे इसकी जो ब्राइटनेस लेवल है वो भी थाउजेंड निट्स तक के मिलते हैं, तो डे लाइट के अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं क्रिएट करेगा। सुपर एमोलेड डिस्प्ले है, जो कलर्स वगैरह हैं वो काफ़ी पंची मिलेंगे, ब्राइट कलर्स, और डे लाइट के अंदर भी आप इसको ईजिली यूज़ कर सकेंगे as compare to Infinix Note ten Pro. तो डे लाइट के अंदर वो आपको सफ़र कराएगा क्योंकि जो I P S L C D display है उनकी ब्राइटनेस इतनी कोई खास होती नहीं है, तो आपको थोड़े बहुत विजिबिलिटी इशूज़ आएंगे Infinix Note ten Pro के अंदर। तो मेरे ख्याल से यहाँ पे super AMOLED display ninety hertz से ज़्यादा बेटर है मेरे ख्याल से, तो आपको Realme eight की तरफ जाना चाहिए। उसके अंदर जो ब्राइटनेस लेवल है वो भी ज़्यादा अच्छा है। तो मेरे ख्याल से जो मेरी ओपिनियन है Realme eight का जो डिस्प्ले है वो काफ़ी बेटर मिलता है। और नेक्स्ट यहाँ पे बात कर लीजिए इनके प्रोसेसर्स की, तो प्रोसेसर वाली साइड से दोनों बिल्कुल सेम है। दोनों के अंदर हमें मीडियाटेक का हीलियो जी नाइन्टी फाइव मिलता है। यहाँ पे ये बारह नैनोमीटर का आर्किटेक्चर बेस्ड है, एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। इसके साथ हमें माली जी सेवेंटी सिक्स का जी पी यू मिलता है। तो इसके अंदर जो परफॉर्मेंस है आपको काफ़ी अच्छी मिल जाएगी। फोर्टी एफ एस का पबजी का गेम प्ले भी मिलता है। बाकी जो गेम्स है वो भी हाई सेटिंग पर इजीली रन हो जाती हैं। डेली टास्क वगैरह हैं, सोशल मीडिया ऐप्स वगैरह वो इजीली रन हो जाएंगी। तो दोनों के अंदर आपको कोई भी परफॉर्मेंस वाली साइड से कोई भी इशू नहीं आएगा, आप दोनों ही यूज़ कर सकेंगे। इसके अलावा यहाँ पे इसके वेरिएंट की बात कर ली जाए तो दोनों का सेम वेरिएंट हमें देखने को मिलेगा आठ जी बी रैम के साथ और एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज की जो वेरिएंट है ये आपको देखने को मिल जाएगा, दोनों का सेम है। इसके अलावा स्टोरेज टाइप की बात करें तो यहाँ पे जो Infinix Note ten Pro है इसके अंदर हमें U F S two point two की मिलती है, जो कि थोड़ी बहुत फास्ट है as compare to U F S two point one जो कि Realme eight पे मिलती है। तो आपको इतना कोई डिफरेंस फील नहीं होगा, आप ऑलमोस्ट आपको सेम ही देखने को मिल जाएंगी। इसके अलावा यहाँ पर इनकी बैटरीज की बात कर ली जाए तो बैटरी वाली साइड से भी हम बिल्कुल सेम देखने को मिल जाएंगे। दोनों के अंदर हमें फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी मिलती है और जब फास्ट चार्जिंग है थोड़ी चेंज है, थोड़ा माइनर सी चेंज है। Infinix Note Note ten Pro के अंदर हमें तैंतीस वाट की फास्ट चार्जिंग मिलती है, जबकि Realme eight की बात कर ली जाए तो इसके अंदर हमें जो फास्ट चार्जिंग है वो तीस वाट की मिलेगी। तो तीन वाट का फर्क है, इतना कोई आपको डिफरेंस फील नहीं होगा। टाइप सी दोनों के अंदर ही मिलती है। तो ओवरऑल बैटरी बैकअप आपको थोड़ा बहुत डिफरेंस आपको क्रिएट कर देगा, क्योंकि ऑप्टिमाइजेशन की वजह से Realme eight की ऑप्टिमाइजेशन मेरे ख्याल से थोड़ी बेटर होगी, यू आई भी बेटर है। तो आपको जो बैटरी बैकअप Realme eight के अंदर ज़्यादा प्रोवाइड करेगा जिसकी जो फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है। जबकि बात कर लीजिए Infinix Note ten Pro की, तो इसकी ऑप्टिमाइजेशन के इशूज़ वगैरह होते हैं, तो बैटरी बैकअप आपको इतना कोई खास देखने को नहीं मिलेगा as compare to Realme eight. तो बैटरी वाली साइड से मेरे ख्याल से जो Realme eight है वो बेटर है। तो इसी तरह यहाँ पे इनके ऑपरेटिंग सिस्टम की बात कर लिया तो यहाँ पे ऑब्वियसली दोनों के अंदर हमें एंड्रॉइड इलेवन मिलता है। यहाँ पे जो Realme eight है इसके अंदर हमें Realme you आई मिलता है जो कि काफ़ी स्मूथ फील करता है, यानी कि बग्स भी नहीं है उसके अंदर, यू आई काफ़ी क्लीन है, आपको अच्छा एक्सपीरियंस प्रोवाइड करता है। जबकि बात कर लीजिए यहाँ पे Infinix Note ten Pro की, तो उसके अंदर हमें X O S seven point six मिलता है। तो इसके अंदर आपको एड्स वगैरह बग्स वगैरह देखने को मिल जाएंगे, इतना कोई क्लीन लुक प्रोवाइड नहीं करता। तो मेरे ख्याल से जो Realme you आई है Realme eight के अंदर वो ज़्यादा बेटर है ऑपरेटिंग सिस्टम वाले साइड से भी। अब नेक्स्ट यहाँ पे बात कर लीजिए इनके कैमरास की, तो कैमरा वाली साइड से हमें ऑलमोस्ट सिमिलर देखने को मिल जाते हैं। इन दोनों स्मार्टफोन्स के अंदर हमें जो मेन सेंसर है बैक साइड पे सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का देखने को मिलता है, आठ का अल्ट्रा वाइड लेंस, दो का मैक्रो और दो का हमें जो डेप्थ सेंसर है वो देखने को मिल जाता है बैक साइड पे। जबकि फ्रंट की बात कर लिया तो फ्रंट साइड पर दोनों के अंदर हमें जो सिक्सटीन मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर है वो मिल जाता है। तो इसके अलावा फोर के थर्टी एफ एस की वीडियो रिकॉर्डिंग दोनों की बैक साइड से मिलती है। जबकि फ्रंट की बात करें तो फ्रंट साइड पे Infinix Note ten Pro के अंदर भी फोर के थर्टी एफ एस है, जबकि जो Realme eight है इसके अंदर हमें टेन एटी पी की जो वीडियो रिकॉर्डिंग है सिर्फ वही देखने को मिलती है। तो ये थोड़ा अपग्रेड है Infinix Note ten Pro के अंदर। लेकिन यहाँ पे बात आ जाती है ऑप्टिमाइजेशन की, तो यहाँ पे ऑब्वियसली Realme eight की जो ऑप्टिमाइजेशन है कैमरा वाली साइड से भी काफ़ी बेटर है। आपको काफ़ी अच्छे कैमराज देखने को मिलेंगे, पिक्चर्स भी काफ़ी अच्छी मिलती हैं, काफ़ी अच्छे कलर्स प्रोवाइड करता है। जबकि Infinix Note ten Pro की बात कर ली जाए तो कलर कलर्स वगैरह इसके अंदर भी ठीक है, लेकिन जो डायनामिक रेंज वगैरह है वो इतनी कोई खास देखने को नहीं मिलती। बैकग्राउंड आपको सारा ही लाइटिश देखने को मिलता है, यानी कि ओवर एक्सपोज देखने को मिलता है। तो मेरे ख्याल से जो कैमरा वाली साइड भी काफ़ी बेटर है Realme eight की। तो ये कैमरा वाली साइड हो गई इन दोनों की।
अब बात कर लीजिए यहाँ पे इनकी थिकनेस की, तो यहाँ पे जो Infinix Note ten Pro है ये हमें seven point eight M M thick देखने को मिलेगा, जबकि बात कर लीजिए Realme eight की तो ये seven point nine nine M M thick और इसका जो वेट है वन सेवेंटी सिक्स ग्राम का मिलता है। तो हैंड फील दोनों की ठीक है, जो थिकनेस है वो ऑलमोस्ट सिमिलर ही कह सकते हैं, हमें देखने को मिल जाती है, तो आपको इतना कोई डिफरेंस फील नहीं होगा। और इसके अलावा यहाँ पे इनके फिंगरप्रिंट स्कैनर्स की बात कर ली जाए तो यहाँ पे डिफरेंस मिलता है काफ़ी बड़ा। यहाँ पे जो Realme eight है ऑब्वियसली सुपर AMOLED display है, तो अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर इसके अंदर देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी फ्यूचरिस्टिक लुक प्रोवाइड करता है। जबकि यहाँ पे Infinix Note ten Pro की बात कर लिया तो इसके अंदर हमें साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिल जाएगा, तो यहाँ पे स्पीड वगैरह इसकी भी काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है। लेकिन अगर प्रेफरेंस की बात करें तो मेरे ख्याल से अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर ज़्यादा बेटर है। तो यहाँ पे हो गया है complete comparison Realme eight versus Infinix Note ten Pro। बात कर ली जाए फाइनल कंक्लूजन की, फाइनल वर्डिक्ट की, तो मेरे ख्याल से जो Realme eight है वो काफ़ी बेटर है Infinix Note ten Pro के मुकाबले में। लेकिन यहाँ पे प्राइस डिफरेंस है, ऑब्वियसली थर्टी थाउजेंड की रेंज में हमें Infinix Note ten Pro देखने को मिलता है, फोर्टी थाउजेंड के अंदर हमें Realme eight, तो दस हज़ार का डिफरेंस है। ऑब्वियसली दस हज़ार ऊपर दे रहे हैं आप, तो आपको फ़ोन भी है वो बेटर देखने को मिलेगा हर लिहाज से। तो मेरे ख्याल से अगर आपका थर्टी थाउजेंड का बजट है तो आपके लिए वैल्यू फॉर मनी बिल्कुल Infinix Note ten Pro है। लेकिन अगर आपका बजट थोड़ा ऊपर हो सकता है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप Realme eight को बाई करें। बाकी आपके क्या ओपिनियन है, आप कौन सा बाई करेंगे नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो बस ये थी आज की वीडियो। वीडियो आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नहीं अभी तक Subscribe नहीं किया तो चैनल को Subscribe कर देना, बेल आइकन को दबा देना, तो जब भी न्यू वीडियो आएगी तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो मैं मिलता हूँ आपसे किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।